दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, उत्तर बिहार में 22 तक बारिश के आसार, ओलावृष्टि और ठनका से सतर्क रहे लोग।
लोग
उत्तरी बिहार और मध्य बिहार में दक्षिणी और पूर्वीय हवा का शक्तिशाली प्रभाव बना हुआ है। साथ ही चक्रवर्ती सिस्टम भी शक्तिशाली बने हुए हैं। इसकी वजह से सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर और बांका आदि निकटवर्ती क्षेत्रों में अगले दो दिनों तक बारिश और ठनका का पूर्वानुमान जारी किया गया है।
है।
आपको बता दें कि इस बदले मौसम की वजह से पटना और उसके आसपास के जिलों में भी पिछले 48 घंटे में उच्चतम तापमान सात डिग्री तक घटा है। पटना में पारा सामान्य से दो डिग्री नीचे, भागलपुर में सामान्य से चार डिग्री और पूर्णिया में पाँच डिग्री सामान्य से कम दर्ज किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में बिजली का संकट, डिमांड बढ़ने से कटौती की स्थिति बनी। जी हाँ, बिहार भीषण बिजली संकट की चपेट में है। जी हाँ, सेंट्रल सेक्टर से बिहार को 1000 मेगावाट कम बिजली की आपूर्ति हो रही है और बढ़ती गर्मी के बीच बिहार में बिजली की डिमांड बनी हुई है, जिस कारण राज्य बिजली संकट की चपेट में आ गया है।
है।
बिहार में यह हालात तब है जब राज्य बिजली के मामले में सरप्लस स्टेट हो चुका है।
है।
राज्य में बिजली संकट की स्थिति ऐसी है कि पूरे प्रदेश में शाम छह घंटे तक रोटेशन में बिजली दी जा रही है। शाम छह बजे से रात बारह बजे तक प्रदेश में लोड शेडिंग करनी पड़ रही है।
है।
खासकर ग्रामीण इलाकों में बिजली संकट गहरा गया है। शहरी इलाकों को प्राथमिकता के आधार पर बिजली दी जा रही है। भीषण गर्मी के कारण इस समय सुबह की बिजली डिमांड अड़सठ सौ से चौसठ सौ मेगावाट पहुंच गई है, जबकि उपलब्धता चौवन सौ मेगावाट तक ही हो पा रही है।
बा
अगली बड़ी खबर, बिहार में 23 अप्रैल को वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का दावा बीजेपी ने किया। वीर कुंवर सिंह की जयंती पर फहराया जाएगा पचहत्तर हजार तिरंगा। जी हाँ, तेईस अप्रैल को वीर कुंवर सिंह की जयंती है।
गा
इस मौके पर भारतीय जनता पार्टी आरा के जगदीशपुर में भव्य कार्यक्रम करेगी। बीजेपी ने यह दावा किया कि यह कार्यक्रम वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का काम करेगा।
गा
बाबू वीर कुंवर सिंह की जयंती पर पचहत्तर हजार तिरंगा फहराया जाएगा। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मौजूद रहेंगे।
गे
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यक्रम में बदलाव किया गया है। अमित शाह बाईस अप्रैल को पटना आने वाले थे, अब उनके कार्यक्रम में तब्दीली की गई है। अब वे 23 अप्रैल को पटना आएंगे। 23 अप्रैल की सुबह 10 बजे अमित शाह पटना एयरपोर्ट पहुंचेंगे, जहां से वे सीधे आरा के लिए रवाना होंगे। उसी दिन आरा के जगदीशपुर में बाबू वीर कुंवर सिंह की जयंती कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। बताया जा रहा है कि यह कार्यक्रम ऐतिहासिक होगा। इस कार्यक्रम में पचहत्तर हजार से ज्यादा लोग तिरंगा के साथ मौजूद रहेंगे। बीजेपी का दावा है कि यह कार्यक्रम वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का काम करेगा। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी ने चालीस हजार हेड टीचरों की भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ाई। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से प्राइमरी स्कूलों में हेड टीचर के चालीस हजार पाँच सौ छह पदों पर निकाली गई है।
आई
भर्ती के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। अब इस बम्पर भर्ती के लिए दो मई 2022 तक आवेदन किया जा सकता है, जबकि पहले इसकी अंतिम तिथि 22 अप्रैल 2022 थी।
अब
ऑनलाइन आवेदन में करेक्शन करने का लिंक तीन मई से 9 मई तक वेबसाइट B P S C dot Bihar dot N I C dot in पर उपलब्ध रहेगा।
बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ से निपटने की अभी से तैयारी, आपदा विभाग का 15 जून से पहले नदियों को चिन्हित कर रिपोर्ट देने का निर्देश। जी हाँ, आगामी 15 जून से शुरू हो रही बाढ़ अवधि को देखते हुए आपदा प्रबंधन विभाग ने जिलों को अभी से ही तैयारी करने को कहा है। विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल की ओर से भेजे गए पत्र में कहा गया है कि सभी डीएम मानक संचालन प्रक्रिया के अनुसार संभावित बाढ़ से निपटने की तैयारी कर ले, ताकि उस समय किसी तरह की परेशानी नहीं हो। कोरोना को देखते हुए बाढ़ पूर्व तैयारी में सरकार की ओर से जारी सभी निर्देशों का पालन सुनिश्चित करने को कहा गया है। विभाग ने कहा है कि बिहार में पंद्रह ज़िले ऐसे हैं जो अति बाढ़ प्रभावित, लेकिन हाल ही के वर्षों में देखा गया कि बाढ़ आने का मुख्य कारण स्थानीय नदी पुनपुन, फाल्गु, कर्मनाशा, सोन का जलस्तर बढ़ना होता है। इसलिए इन नदियों पर निगरानी के लिए माइक्रो प्लानिंग अभी से करें और 15 जून से पहले उसकी रिपोर्ट मुख्यालय को उपलब्ध कराएँ। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश कुमार ने सिविल सेवा दिवस पर जिला अधिकारियों को दिया कई टास्क, विकास कार्यों का औचक निरीक्षण करने का आदेश। जी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि राज्य में पिछले 16 सालों में हर क्षेत्र में काफ़ी काम हुआ है, पर इनकी बेहतर देखभाल भी बहुत ज़रूरी है, तभी योजनाओं का पूरा फ़ायदा लोगों तक निरंतर पहुँचता रहेगा। उन्होंने जिला के प्रभारी सचिव, प्रमंडलीय आयुक्त और जिला अधिकारियों को निर्देश दिया कि क्षेत्रों में जाकर विकास कार्यों का औचक निरीक्षण करे। यह सुनिश्चित करे कि योजनाओं का क्रियान्वयन समय पर हो और जो कार्य हो गए हैं, वे सभी मेंटेन रहे। मुख्यमंत्री गुरुवार को सिविल सेवा दिवस के मौके पर अधिवेशन भवन में आयोजित दो दिवसीय समारोह के मुख्य कार्यक्रम को उद्घाटन करने के बाद अपना संबोधन दे रहे थे। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने इंटर में बढ़ाई सीटें, सत्रह लाख से अधिक सीटों पर होगा एडमिशन। जी हाँ, बिहार बोर्ड ने नए सत्र के लिए इंटर में सीटों की घोषणा कर दी है। इस बार पिछले सत्र से अड़तालीस हज़ार सीटें बढ़ाई गई है। पिछले सत्र में जहाँ राज्य के इंटर कॉलेजों में सत्रह लाख दो हज़ार सीटें थी, वहीं इस बार उसे बढ़ाकर सत्रह लाख पचास हज़ार कर दिया गया है। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार बहुत जल्द एडमिशन की प्रक्रिया भी शुरू कर दी जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि इस बार ऑनलाइन माध्यम से आवेदन लिया जाएगा और इसी के आधार पर स्टूडेंट को शॉर्टलिस्ट कर एडमिशन लिया जाएगा। इस बार बिहार बोर्ड से मैट्रिक करने वालों के अलावा सीबीएसई, सीआईसी और अन्य राज्य बोर्ड के छात्रों को भी एडमिशन का मौका मिलेगा। बिहार बोर्ड की माने तो मैट्रिक में इस बार बारह लाख छियासी हज़ार आठ सौ इकहत्तर छात्र उत्तीर्ण हुए हैं। अगली बड़ी खबर, पटना में अगले सप्ताह से दौड़ने लगेगी 50 प्राइवेट सीएनजी सिटी बसें, किराए में नहीं होगा कोई बदलाव। जी हाँ, अगले सप्ताह अंत तक 50 प्राइवेट सीएनजी सिटी बसों का परिचालन शुरू हो जाएगा। ये बसें पीली सिटी राइड बसों की किराए दर पर चलेगी। नीतियों से प्रकाश ने बताया कि सीएनजी डीजल की तुलना में काफ़ी सस्ता है, लिहाजा सीएनजी रूपांतरण के बाद बसों के किराए में वृद्धि का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। हालाँकि पीली प्राइवेट सिटी राइड बसों की तुलना में ये बसें काफ़ी सुविधाजनक होगी। इनमें न तो यात्रियों को बैठने पर सीट के पास निकली कांटे से कपड़े फंसने का डर रहेगा और न ही खड़े रहने पर सिर के छत से टकराने का खतरा रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने प्राइवेट पीली सिटी राइड बसों को भी शहर से बाहर करने के लिए उनको प्रति बस साढ़े सात लाख अनुदान देकर सीएनजी में बदलने का निर्णय लिया है। इसके लिए 50-50 बसों का आठ चरणों में शहर से बाहर किया जाएगा।
अगली बड़ी खबर, शराब की होम डिलीवरी रोकने को तीसरी आंख से होगी निगरानी, संदिग्ध स्थानों पर लगेंगे सर्विलांस कैमरे।
कैमरा।
शराब की होम डिलीवरी नेटवर्क की कमर तोड़ने के लिए उत्पाद विभाग बड़ा कदम उठाने जा रहा है। संदिग्ध स्थानों पर शराब की होम डिलीवरी पर तीसरी आंखों से भी नजर रखी जाएगी। इसके लिए उत्पाद विभाग ने सर्विलांस कैमरा लगाने की योजना बनाई है। सर्विलांस कैमरा जिलों के पुलिस अधीक्षकों की ओर से चिन्हित किए गए स्थानों पर लगाए जाएंगे। इसमें शराब की होम डिलीवरी के बदनाम ठिकानों के रूप में चर्चित स्थानों पर ध्यान रखा जाएगा। ये सर्विलांस कैमरे इंटरनेट से जुड़े रहेंगे। इसके जरिए पल पल की विजुअल और फोटो मुख्यालय को ऑनलाइन माध्यम से उपलब्ध होंगे। सर्विलांस कैमरों के आईपी एड्रेस के जरिए यह जानना आसान होगा कि कहाँ संदिग्ध गतिविधियां चल रही है। बड़ी खबर, अब पाँच से बारह साल के बच्चों को भी लगेगा टीका, कोर्बेवैक्स वैक्सीन को मिली मंजूरी। जी हाँ, कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच गुरुवार को drug controller general of India के विशेषज्ञ पैनल ने पाँच से बारह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए कोर्बेवैक्स वैक्सीन की इमरजेंसी इस्तेमाल की सिफारिश की है, जिसके बाद अब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अंतिम मंजूरी से पहले वैक्सीन को डीसीजीआई की अनुमति का इंतजार है। फिलहाल यह वैक्सीन 12 से 14 साल के आयु वर्ग के बच्चों को लगाई जा रही है। इंडिया टुडे ने पीटीआई के सूत्रों के हवाले से कहा है कि सीडीएसडीओ की कोविड 19 विषय विशेषज्ञ समिति ने बायोलॉजिकल ई के इमरजेंसी इस्तेमाल के आवेदन पर विचार विमर्श कर 5 से 11 साल के बच्चों के लिए कोर्बेवैक्स की मंजूरी देने की सिफारिश की है। हैदराबाद स्थित फर्म बायोलॉजिकल ई की ओर से विकसित कोर्बेवैक्स कोविड 19 के खिलाफ भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित आरबीडी प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है। बड़ी खबर, 2011 में एस्टेट परीक्षा पास अभ्यर्थियों को राहत, शिक्षा विभाग ने दी छठे चरण के शिक्षक नियोजन में शामिल होने की अनुमति। जी हाँ, वर्ष 2017 से 19 बैच में बीएड करने वाले वैसे शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। शिक्षा विभाग ने 2011 में एस्टेट परीक्षा पास अभ्यर्थियों को छठे चरण के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन में शामिल होने की अनुमति दे दी है। नियोजन की कार्रवाई 10 जनवरी से शुरू होकर विभिन्न संशोधित तिथियों के बाद अठारह फरवरी तक पूर्ण किया जाना था, लेकिन मामला कोर्ट में चले जाने की वजह से इसमें विलंब होता गया। अब माध्यमिक शिक्षकों के निदेशक ने इससे जुड़ी अधिसूचना जारी की है। विभाग की ओर से एक दो दिनों में आवेदन के लिए शेड्यूल जारी किया जा सकता है। इसमें कहा गया है कि अभ्यर्थियों ने पटना हाईकोर्ट में गुहार लगाई थी। उन्होंने कहा था कि अगर छठे चरण में मौका नहीं मिला तो उनकी उम्र सीमा खत्म हो जाएगी और वह भविष्य में सरकारी शिक्षक के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब शिक्षा विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है। इसके मुताबिक जिन अभ्यर्थियों ने 2011 में एस्टेट की परीक्षा पास की है और वर्ष 2019 में 26 सितंबर 2019 तक बीएड डिग्री ले चुके हैं, वे आवेदन कर सकेंगे। बिहार में फिर वापस आ रहा है कोरोना, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग के लिए जारी हो सकते हैं आदेश, अस्पताल में अलर्ट हुआ जारी।
जी हाँ।
कोरोना को लेकर एक बार फिर दहशत का माहौल है। संक्रमण की रफ्तार देश के कई राज्यों में बढ़ने लगी है। बिहार में हालात सामान्य है, लेकिन खतरे को देखते हुए अस्पताल अलर्ट मोड पर जाने लगे हैं।
है।
इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में मास्क और एंटीजन टेस्ट के सहारे कोरोना को रोकने की तैयारी चल रही है, जबकि अन्य अस्पताल भी ऐसे ही मोड पर आ रहे हैं। पटना एम्स भी कोरोना को लेकर बचाव की तैयारी पर मंथन कर रहा है।
स्वास्थ्य विभाग में अफसरों की बैठक लगातार चल रही है, जिसमें संक्रमण पर पूरी तरह पड़ताल की जा रही है। बिहार में एक्टिव मामलों की संख्या तेरह है, लेकिन बाहर से आने वालों को लेकर खतरा बना हुआ है। खबर, राज्य में बच्चों को मिड डे मील देने से पहले चखेंगे हेड मास्टर, हरी झंडी देने के बाद ही किया जाएगा वितरण।
रन।
मिड डे मील में आ रही शिकायतों को देखते हुए शिक्षा विभाग ने अहम फैसला लिया है। बच्चों को दी जाने वाली मध्याह्न भोजन योजना के आधा घंटे पहले स्कूल के प्रिंसिपल चखेंगे, उसके बाद यह बच्चों के बीच वितरित हो।
गा।
बच्चों को परोसने से पहले खाना चखने वाले प्रचार इसकी गुणवत्ता को लेकर हरी झंडी देंगे। यह बताएंगे कि खाना बढ़िया है, तभी इसका वितरण बच्चों के बीच किया जाएगा।
गा।
सरकारी स्कूलों में बच्चों को दी जाने वाले मिड डे मील में कई तरह की शिकायतें आ रही थी। कभी खाने में छिपकली मिलती थी तो कभी खाने की क्वालिटी बहुत खराब रहती थी, जिसके कारण बच्चे इसे खाने से मना करते थे। पिछले दिनों ही यह देखने को मिला था कि चावल की जगह खुद से बच्चों के लिए भात बनाया गया था, जिसे बच्चों के खाने से इनकार कर दिया था, उसे डस्टबिन में ले जाकर फेंक दिया गया था। इस तरह की शिकायतें आने के बाद सरकार ने यह फैसला लिया है। बड़ी खबर, बिहार में कोविड की सतर्कता डोज अब मुफ्त में लगवाए, सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर शुरू हुआ टीकाकरण।
जन।
बिहार में रहने वाले 18 से उनसठ उम्र के लोगों को बुधवार से कोविड वैक्सीन के मुफ्त सतर्कता डोज देने का सिलसिला शुरू हो गया है। स्वास्थ्य विभाग के सभी जिलों में टीकाकरण केंद्रों पर अधिक से अधिक संख्या में लोगों को सतर्कता डोज देने के निर्देश जारी कर दिए गए हैं। यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने दी है।
है।
इसी के साथ ही बिहार देश का पहला राज्य बन गया जहां उनसठ तक की आयु वाले सामान्य लोगों को कोविड टीके की सतर्कता डोज मुफ्त और सरकारी स्वास्थ्य केंद्र पर दी जा रही है।
है।
इसके पहले केंद्र सरकार ने इस आयु वर्ग के लिए सतर्कता डोज के लिए निजी टीकाकरण केंद्रों पर व्यवस्था शुरू की थी। इसके लिए राशि का भुगतान लाभुक को ही करना है। खबर, गर्मी का आकलन कर स्कूलों में गर्मी की छुट्टी, मंत्री विजय चौधरी बोले सरकार की नजर बनी हुई है।
है।
बिहार में पड़ रही प्रचंड गर्मी से लोगों को मंगलवार के दिन थोड़ी राहत जरूर मिलेगी, लेकिन मौसम विभाग के मुताबिक यह राहत चंद दिनों के लिए है।
अग
अगले एक दो दिनों तक बिहार में कुछ जगहों पर बारिश और ओले पड़ने की वजह से तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन आगे आने वाले दिनों में गर्मी का सिलसिला जारी रहे। बिहार में गर्मी को लेकर स्कूल संचालन के सवाल पर राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने स्थिति स्पष्ट की है।
रहेगा।
शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने मंगलवार को कहा कि बिहार में जारी भीषण गर्मी और तापमान के बढ़ने का आकलन किया जा रहा है। आपदा प्रबंधन विभाग और अन्य संबंधित विभागों से परामर्श कर रहे समय पर उचित निर्णय लिया जाएगा। मीडिया के इस सवाल पर कि क्या मौजूदा गर्मी व तापमान को देखते हुए राज्य के स्कूलों में गर्मी की छुट्टी पहले कर दी जाएगी, शिक्षा मंत्री ने कहा कि गर्मी की छुट्टी को लेकर तत्काल सरकार ने कोई फैसला नहीं लिया है, लेकिन गर्मी की प्रचंडता को देखते हुए शिक्षा विभाग और सरकार की तरफ से भी नजर रखी जा रही है। आज के लिए आपका सवाल बताइए कि बिहार सरकार को राज्य में किस क्षेत्र में ज्यादा ध्यान देना चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।